Hello everybody, my smart trick में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Ssc gd constable का दोस्तों exam डेट आ चुका है, तो हम दोस्तों आपको कराने वाले हैं very very important previous year पूछे जाने वाले प्रश्न। इसमें दोस्तों जीके के प्रश्न शामिल है, हिंदी के प्रश्न शामिल है, ठीक है, इसके अलावा मैथ भी है और रीजनिंग भी है दोस्तों, ठीक है। भाई पास करना चाहते हैं तो मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है और ये प्रीवियस ईयर का दोस्तों पेपर होने वाला है। तो देखिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते थे, इस बार भी दोस्तों सेम पैटर्न देखने को मिलेगा। जीडी में उतना उतना हार्ड प्रश्न पूछे नहीं जाते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, आप कमेंट में बताइएगा आपका कितना सही हो रहा है, ठीक है। देखिए दोस्तों पहला प्रश्न आ गया है, क्या पूछा गया है, जीएसटी का पूरा पूरा रूप क्या होता है, यानी फुल फॉर्म पूछा गया है। तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स, यहाँ पर चार ऑप्शन आप देख रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है। तो बच्चे ने यहाँ पर देख सकते हैं जिनका पेपर था वो, वो उन्होंने भी एक क्वेश्चन चूज किया है, मतलब ऑप्शन नंबर वन तो सही है, goods and service tax. GST का फुल रूप होता है goods and service tax. GST सबसे पहले भारत के किस राज्य ने लागू किया था, कब लागू हुआ था, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में दें। मैं कमेंट में पूछता हूं, आपको नहीं पता होगा तो नेट पर सर्च मारिए, आपको याद हो जाएगा, तो जरूर कमेंट में दीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं दूसरा प्रश्न जो पूछा गया है। देखिए आप बताइएगा आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है, जीके का कितना हो रहा है, हिंदी का कितना हो रहा है, सारा देखिए, ठीक है। मैथ का भी कुछ प्रश्न मैं आपको दिखाऊंगा इसमें, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, पत्तियों में मौजूद हरा रंग किस नाम से जाना जाता है? जो पत्ती में हरा रंग होता है किस नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन दोस्तों आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। पहले खुद से चूज करना है, हालांकि दोस्तों इस पर टिक मारा हुआ है पहले से ग्रीन कलर का, वही आंसर एग्जैक्ट होगा, वो आपको नहीं देखना है भाई, आपको देखना है बताइए पत्तियों का हरा रंग क्या होता है, ऑप्शन छिपा कर आप बताइए, ठीक है। तो जाइलम, क्लोरोफिल या ट्यूसू या फ्लोएम के कारण। तो जो पत्तियों का हरा रंग होता है दोस्तों क्लोरोफिल के कारण होता है। तो सिंपल से ये सारा जो आप पढ़े होंगे दोस्तों, देखिए एसपीडी का एक बुक आता है, स्पीडी रेलवे स्पीडी का, ठीक है, उसमें से ही सारा प्रश्न लड़ रहा है, स्पीडी जी के और साइंस से सारा प्रश्न लड़ेगा एसएससी। और एक और दोस्तों बुक आता है वो है लूसेंट, ज़्यादा जी के उधर उधर नहीं पूछा, ये तीन बुक पढ़िए आपका पच्चीस में बीस प्लस मारिएगा, ठीक है। चलिए करंट अफेयर भी पढ़ लीजिएगा। खाली स्थान एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है, तो कबूतर भैया शांति का प्रतीक है, option A is the right answer. देखिए ये जो उन्होंने इन्होंने जो विद्यार्थी है गलत मार दिया है, ठीक है, चार ऑप्शन मारा इन्होंने, ठीक है, तो गलत है। चलिए आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक, देखिए दोस्तों थोड़ा सा साइंस का क्वेश्चन है। देखिए आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक पेट्रा ड्यूरा निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है, ठीक है, ये ताजमहल में पाई जाती है। अगर आपने ताजमहल में कभी गए होंगे या नेट पर देखिएगा तो वहाँ पर दोस्तों तो खूबसूरत कारीगरी की की गई है, तो वो किसके नाम से जाना जाती है, किस तकनीक के नाम से, तो पेट्रा ड्यूरा, ठीक है। चलिए नमक का रासायनिक नाम, ठीक है, नमक का रासायनिक नाम क्या होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, चलिए बताइए, सोडियम क्लोराइड।
इसका फॉर्म भी पूछ जाता है, एन ए सी एल दोस्तों बोलते हैं, एन ए सी एल, ठीक है, नमक का। लावणी कौन सा राज्य का लोक नृत्य है? लावणी कौन से राज्य का लोक नृत्य है? गुजरात, बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र। तो लावणी है दोस्तों महाराष्ट्र का, ठीक है। पुस्तक इंडिया 2020, पुस्तक इंडिया 2020 किसके द्वारा लिखी गई है? चलिए, रामनाथ कोविंद, प्रसून जोशी, प्रणब मुखर्जी, एपीजे अब्दुल कलाम। तो ये एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा लिखी गई पुस्तक है। देखिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तमिलनाडु के प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? भाई तमिलनाडु के प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली का नाम बताना है। देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है exam के दृष्टि से दोस्तों। Exam में जो शास्त्रीय नृत्य है आपको चाट के जाना है, धुआं धुआं कर देना है exam में। दो चार प्रश्न दोस्तों अक्सर यही घुमाता रहता है, कच्चा पूड़ी बताइए, कथक, मोहिनी अट्टम, यही सब पूछता है। तो भारतनाट्यम तमिलनाडु का भारतनाट्यम है। कच्चा पूड़ी कौन खाएगा? आंध्र प्रदेश के लोग, आंध्र लोग ही अंधा जो होते हैं वो खाते हैं, मतलब एक तरह का ट्रिक बनाइए, ठीक है। कच्चा पूड़ी आंध्र, आंध्र प्रदेश के लोग, कथक उत्तर भारत का है, ठीक है, मोहिनीअट्टम केरल का है। चलिए दोस्तों, इन इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला, तो भारत में जो प्रथम महिला है, पुरुष है, तो वो पढ़ लेना है। चांद पर जाने वाले प्रथम, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, सारा ये सब पढ़ जाना है। तो प्रथम वाला है ये आपका लूसन के छोटा वाला जो बुक है डिस्क्रिप्टिव, उसमें मिलेगा। तो इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम महिला आरती शाह थी। आरती शाह भाई इंग्लिश चैनल पार की है तो उनका आरती तो होगा, गुणगान होगा। भाई आरती किसका होता है? जो कुछ बड़ा करता है। इंग्लिश चैनल पार की तो आरती हुआ उनका, ठीक है। चलिए आरती शाह नाम हो गया, याद कीजिए, ट्रिक याद कीजिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है? नर्मदा नदी है जो मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है दोस्तों, ऑप्शन डी 4 नंबर अमरकंटक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र क्या है? तो भैया भारतीय अर्थव्यवस्था जो हमारा भारत के अर्थव्यवस्था है, सबसे ज़्यादा लोग किस पे डिपेंड है? कृषि करते हैं, तो कृषि प्राथमिक क्षेत्र हो गया। चलिए option A the right answer. भाई याद करना है, याद करना है, कमेंट में बताना है कितना सही हो रहा है, कमेंट में बताइए, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, भारत का एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र कौन सा है? राजस्थान, गुजरात वाला है? नहीं है भैया, गुजरात राजस्थान में उतना नहीं होता। चलिए उत्तर प्रदेश बिहार में आपको पता है बिहार में लोहा कहाँ होता है, ठीक है, यहाँ पर केवल आपको पता ही है क्या मिलता है। तमिलनाडु छत्तीसगढ़ हो सकता है, उड़ीसा झारखंड हो सकता है, दो कन्फ्यूजन हो जाएगा exam में जाइएगा, इसी दो में आपको कन्फ्यूजन होता है। तो भाई इसका जो राइट है आंसर है उड़ीसा और झारखंड। उड़ीसा और झारखंड भैया सबसे ज़्यादा वहाँ पर, झारखंड तो भाई प्राकृतिक जो संपदा है भरपूर वहाँ पाया जाता है, कोयला हो गया, कुछ सारा कुछ वहाँ मिला जाता है, ठीक है, उड़ीसा भी है। तो भारत का प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र है उड़ीसा और झारखंड, उड़ीसा झारखंड, उड़ीसा झारखंड भारत का प्रमुख लौह अयस्क है, ऐसे रटना मार के याद करना है। चलिए चलिए, बेस्ट बेसिटल जेल पर जनता के हमले के कौन से घटना को जन्म दिया? बेसिटिल जेल पर जनता के हमले की कौन सी घटना को जन्म दिया? ये फ्रांस की क्रांति, option D the right answer. तब फ्रांस की क्रांति क्या थी? बेसिटल जेल पर जनता का हमला, ठीक है, याद हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीएनए का फुल रूप, भैया डीएनए का फुल रूप पूछा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, exam में पूछेगा। Deoxy ribonuclear acid, deoxy ribonuclear acid. देखिए कंफ्यूजन नहीं हो जाना है इसमें, बी में डी में। तीसरा नंबर होगा answer deoxy ribo ribonuclear acid, DNA. DNA मनुष्य में पाया जाता है ना दोस्तों, वही, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान पर स्थल पर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गठन आ, आ, बैठक हुई थी? तो नागपुर में दो हज़ार उन्नीस सौ बीस दोस्तों माफ कीजिएगा 2020 नहीं, 1920 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई थी वो नागपुर में की गई थी। खाली स्थान को लाइट ऑफ एशिया यानी एशिया की ज्योति कहा जाता है। तो दोस्तों महात्मा बुद्ध को एशिया का आ, कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया, एशिया का ज्योति कहा जाता है, ठीक है, लाइट मैन ऑफ एशिया, ये ऐसे भी पूछ देगा। तो महात्मा बुद्ध, बुद्धम शरणम गच्छामि, ठीक है। महात्मा बुद्ध का दोस्तों जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, चलिए बताइएगा कमेंट में। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो ये भाई हड्डी कौन सी है? फीमर, फीमर, इसको फीवर भी याद कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है भाई। फीवर बहुत लंबा मुझे हो गया था, बहुत दो महीने में बीमार था, फीवर से मैं दो महीने बीमार था, यानी सबसे ज़्यादा बीमार पड़ गया लंबा तो फीवर के कारण। तो सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर है। फीवर और फीमर दोनों को से भी याद कीजिए, क्या हमको लिखना थोड़े याद करना है, ठीक है, exam में मारना है। नॉमिनल जीडीपी के आधार पर 2018 में विश्व का सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था में भारत का स्थान पूछ रहा है भाई। भारत का रैंकिंग सातवां स्थान पर था, अब कितना है दोस्तों? ये 2018 का करंट अफेयर है। चलिए नॉमिनल जीडीपी का आधार पर भारत में भारत का स्थान कौन सा है? मेरे ख्याल से दोस्तों बताइएगा, मेरे ख्याल से मुझे जहाँ तक याद आ रहा है तीसरा स्थान है। चलिए आप बताइए, अगर मैं इनकरेक्ट हूँ तो आप बताइएगा कितना है, ठीक है। कभी-कभी मुझे भी याद नहीं होता है, कंफ्यूजन हो जाता है। श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था दोस्तों? श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ? 2009 में, ठीक है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो लार ग्रंथि, ऑप्शन बी। ये देखिए दोस्तों, मतलब सिंपल प्रश्न पूछने हैं, कोई हार्ड प्रश्न नहीं पूछा जा रहा है। ये सब सारा बुक में आपको मिल जाएगा, लूसन का बुक, मात्र लूसन का बुक पढ़ना है दोस्तों, लूसन पढ़ना है और स्पीडी पढ़ना है, मात्र लूसन केवल नहीं, तीन बुक कीजिएगा, पच्चीस में बीस प्रश्न कीजिएगा, ठीक है।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। भारत देश का सबसे छोटा राज्य, सिंपल प्रश्न, गोवा। गोवा सबसे छोटा राज्य है भारत का, क्या इसमें हार्ड है, आसान प्रश्न है, ठीक है भाई। फिजिकल होता है पाँच किलोमीटर का रनिंग होती है चौबीस मिनट का, वही दम निकालने वाला होता है आपका। ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला, देखिए भैया प्रथम वाला पढ़ के जाना, इंडिया में प्रथम, विश्व में प्रथम, ठीक है, सबसे बड़ा सबसे छोटा, तो पीवी सिंधु इसका राइट आंसर, ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली, ठीक है। अभी दोस्तों ओलंपिक में किसने किन्होंने गोल्ड मेडल जीता है बताइए? टीवी पर न्यूज़ पर कितना खबर देखा होगा, जैवलिन थ्रो में किसने जीता है भैया? नीरज चोपड़ा, ठीक है, नाम रोशन किया है। जिन जैक्स एक प्रसिद्ध खाली स्थान था, क्या था दोस्तों? चिंतक था, चिंतक। अब चिंतक क्या होता है पता नहीं मुझे भी, आप क्या जिन जैक्स क्या आपको पता है तो कमेंट में बताइए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। भारतीय जनतंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कथन कौन सा थ्री, थ्री नंबर सही है, लोगों को अपने प्रतिनिधियों को चुनने की अनुमति देता है। भारतीय जनतंत्र में क्या है भाई, इलेक्शन में हम क्या चुनते हैं? अपने प्रतिनिधि चुनते हैं। सबसे पहले तो हम क्या चुनते हैं, देखिए छोटे स्तर पर बात करें तो मुखिया चुनते हैं, वार्ड कमिश्नर होता है, इसके अलावा मेयर का इलेक्शन होता है, इसके अलावा अब बात करते हैं तो विधायक हो गया, M L A, M P का हो गया सांसद, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, सारा इलेक्शन होता है। यही जनतंत्र की प्रक्रिया है भाई, ठीक है। चलिए हटाइए, नोटिफिकेशन क्यों आ रहा है भाई, हटो। सोवियत संघ वर्ष में टूटा था, सोवियत संघ कब टूटा था? उन्नीस सौ इक्यानवे में भाई। अमेरिका, यूएसए और यूएसएसआर पहले नाम से जाना जाता है, ये ऐसे होगा दोस्तों यूएसएसआर, ठीक है, पहले नाम से सोवियत संघ को जाना जाता था। दोनों में युद्ध तो दोस्तों मतलब एकदम सामने सामने युद्ध तो नहीं, हथियार का रेस लगा था, हथियार हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, सारा रेस। वो बम एक बनाता था तो वो भी बड़ा बम बनाता था, ये बड़ा बनाया तो इससे भी बड़ा, मतलब दोनों में कंपटीशन चल रहा था, ठीक है। तो होड़ लगी थी हथियारों की, ठीक है, सबसे आगे कौन जाएगा, तो अमेरिका के चाल था कि सोवियत रूस को तोड़ के दोस्तों देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में रूस टूट गया, ठीक है, सोवियत संघ उस टाइम कहा जाता था और रूस बच गया, ठीक है। तो चलिए ये दोस्तों सारा प्रश्न हो गया, मतलब सारा तो नहीं हुआ जीके का अभी। ये देखिए मैथ यहाँ पर स्टार्ट हो गया, तो मैथ में भी ज़्यादा हार्ड प्रश्न नहीं पूछा जाता है, सिंपल सिंपल ये सब प्रश्न है, ठीक है। चलिए ये देख लीजिए मैथ, वीडियो को पॉज करके देख लीजिए, मैथ अनिल दीपक ये सब सारा सिंपल सिंपल सा मैथ है, आसानी से ये सब कैलकुलेट करके ये सब मार दीजिएगा, ज़्यादा समय लगेगा लगेगा ही नहीं। प्रैक्टिस करना है आपको, मैथ का प्रश्न देखते जाइए, ठीक है। चलिए देखिए ये मैथ देखिए कितना आसान पूछा गया है। सोनू 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चला आ, कार चला रहा है, 936 किलोमीटर की दूरी कितना देर में तय करेगा? अरे 20 किलोमीटर प्रति मीटर के दर से, प्रति आ, मीटर सेकंड की दर से, ठीक है, 20 मीटर प्रति सेकंड। तो 20 को क्या करना है, किलोमीटर में चेंज करने के लिए अठारह बाई फाइव से गुना हो जाता है, पाँच से गुना करेंगे चार हो जाएगा, ये गुना करेंगे कितना हो जाएगा, अठारह चौके कितना हो जाता है, बहत्तर, ठीक है, बहत्तर में कितना से डिवाइड कर देंगे, कितना किलोमीटर ये जा रहा है दोस्तों, ठीक है, नौ सौ छत्तीस। चलिए बहत्तर में नौ सौ, ये कितना है, नौ सौ देख लेते हैं, नौ सौ छत्तीस है। चलिए एक मिनट, नौ सौ छत्तीस, ये कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो तेरह, तेरह किलो घंटे में सिंपल सा मैथ है दोस्तों, ठीक है, इस प्रकार का प्रश्न ये देखिए मैथ आसान, ये देखिए कैलकुलेट करना है, तो ये सब मैथ पूछे जा रहे हैं सिंपल सिंपल से, ठीक है। देखिए ये जैसे मैथ है, मनीष ने दो सौ पच्चीस रुपये प्रति किताब प्रति किताब की दर से किताबें खरीदी और एक सौ बासठ प्रति किताब की दर से बेच दिया। सात किताबें बेचने पर कितना हानि हुई, तो ये सात किताब यहाँ से गुना कर देना है, ठीक है, आ, मतलब कितना यहाँ से गुना कर देना है इसमें, ठीक है, इस आसानी से निकाल दीजिएगा, बस पेन कलम की ज़रूरत है, दस सेकंड में निकाल जाएगा, ठीक है। तो ये सब मैं तो सारा कराऊंगा, मैं आगे कराऊंगा, कोई घबराने की बात नहीं है। यहाँ पे इंग्लिश हो गया, ठीक है, इंग्लिश वाले बच्चे, चलिए इंग्लिश भी ज़्यादा हार्ड नहीं पूछा जाता है, ठीक है। चलिए नीचे आते हैं, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं, आगे का प्रश्न देखते हैं जो हमें, हाँ यहाँ पर अब देखिए, देखिए हिंदी का प्रश्न आ गया, ये हिंदी यहाँ पर आ गया। तब देखिए क्या पूछ रहा है दोस्तों कि दिए गए वाक्य में दोस्तों आपको उपयुक्त शब्द भरना है। शीला मेरी बहन है, वो बच्चों के साथ खेल रहा है। तो भाई ये यहाँ पर कौन सा इसमें से होगा चार में से, तो वो बच्चों के साथ शीला, तो लेडीज़ का नाम है, बच्चों के साथ खेल रही है, ये होगा। तो सिंपल से ये बना दीजिएगा। रिक्त स्थान को भरना ही, आकाश में खाली स्थान चमक रहा है, आकाश में क्या चमकता है, सोना थोड़े चमकता है, चांदी बादल थोड़े तारे ही नहीं चमकता है, तो ये हो जाएगा। तो देखिए हिंदी में देखिए विलोम शब्द योग्य का क्या होगा, अयोग हो जाएगा। हाँ, तो कितना सिंपल सा प्रश्न पूछ रहा है ये सब दोस्तों दो हज़ार उन्नीस के exam में पूछा गया है, इसी साल भी पूछ सकता है दोस्तों, ठीक है। यश का क्या होगा, अपशय होगा, अपयश होगा, सॉरी माफ कीजिएगा। तो ये हो गया शुद्ध वर्तनी भैया, शुद्ध वर्तनी, वर्तनी का क्लास कराया था दोस्तों, देखिए उसमें एक क्लास हो चुका है। तो मौखिक कैसे लिखाता है, ये ऐसे लिखाता है मौखिक। चलिए यहाँ पर अर्जुन, अर्जुन का प्रवाची शब्द क्या होगा दोस्तों, धनंजय। तो प्रवाची शब्द भी पढ़ना है, सारा हो जाएगा, मैं कराऊंगा क्लास। जो जन्म से अंधा हो, जन्म मंद माद, ठीक है, ये सब प्रश्न है। कुबेर का प्रवाची शब्द यक्षराज, ठीक है, ऐसे याद करना। बूढ़ा आदमी अपने से दुखी, खालिस्तान से दुखी है, तो बूढ़ा आदमी अपने बुढ़ापे से दुखी होगा ना भाई, इस कौन नहीं मार सकता, देखते देखते मार दीजिएगा। पढ़ने की जरूरत है इसमें? नहीं पढ़ने की जरूरत है। बूढ़ा आदमी क्या जमाने से अपना दुखी रहेगा, बचपन से रहेगा, बुढ़ापे से ग्रसित रहेगा, ठीक है, प्रशंसा से रहेगा, नहीं रहेगा। मतलब सोचने वाला प्रश्न है, कितना आसान प्रश्न है, ठीक है। ये देखिए मुहावरा है दोस्तों, अंग अंग ढीला होना मतलब अत्यधिक थक जाना। भाई दौड़ के आइएगा, Ssc GD में रनिंग है, दौड़ जाइएगा, अंग अंग ढीला पड़ जाएगा आपका, भाई एनर्जी ड्रिंक चाहिए तो अत्यधिक थक जाइएगा। तो ये सब प्रश्न है, देखिए अपना यहाँ से आसानी से कर सकते हैं, कुछ है नहीं, जान वगैरह है नहीं इसमें।
आसानी से नब्बे प्लस नंबर लाइएगा दोस्तों, ठीक है। पढ़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। हाँ चलिए, रिक्त स्थान यहाँ पर वसंत पंचमी के दिन किस कौन सी देवी की पूजा करते हैं भाई? भी मैं पूजा नहीं, देखिए वसंत पंचमी के दिन देवी से की जाती है, प्रार्थना की जाती है, सरस्वती माता की प्रार्थना की जाती है ना, तो प्रार्थना किया जाता है, ठीक है। देखिए पूजा और प्रार्थना में आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा, पूजा तो किया ही जाता है और प्रार्थना भी किया जाता है, तो सबसे सटीक है प्रार्थना, ठीक है। चलिए ये मत मार दीजिएगा exam में, एक सीखने को आपको मिल गया, ठीक है, प्रार्थना। चलिए आगे जो है दोस्तों यहाँ पर अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरा, ये देखिए यहाँ पर ये बॉक्स में मुहावरा है। तो भाई अंधे के हाथ में बटेर लगना का मुहावरा मतलब बिना प्रयास के कीमती वस्तु मिल जाना। हाँ भाई ssc gd पहले दोस्तों देखिए निगेटिव मार्किंग नहीं होता था, सभी मार्क या अंदाज पर सही हो जाता था, जॉब भी लग जाता था। तो अब वो वाला है नहीं, निगेटिव मार्किंग हो गया है दोस्तों। अब अंधे के हाथ में बटेर लगने वाला नहीं है, बिना प्रयास के दोस्तों आपको वस्तु नहीं मिलने वाला, जॉब नहीं मिलने वाला था, पढ़ना पड़ेगा। सौ का कुल वर्तनी शुद्ध कौन सा होगा? सौ का कुल, ऑप्शन सी। आपको बताना है दोस्तों कितना सही हो रहा है मैं जो करा रहा हूँ, ठीक है। जीके का पहले बताइएगा, हिंदी का छोड़िए, मैं आपको केवल दिखा रहा हूँ कि क्या क्या प्रश्न पूछा गया था, ये सब हो गया, मैथ का बता ही दिया, ठीक है। रीजनिंग कुछ दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, थोड़ा सा समय दीजिए, रीजनिंग आपको दिखाता हूँ। कहाँ गया भाई रीजनिंग? रीजनिंग भाई कहाँ गया? चलिए बहुत बहुत प्रश्न है, हाँ जी आ गया। चलिए ये देखिए दोस्तों, भिन्न को अलग करना है, इसमें से चुनना है। चलिए आसान है, ये दर्पण वाला देखते हैं, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं, आपको नहीं दिख रहा होगा तो चलिए बड़ा हो गया, इधर आ जा। हाँ हाँ भाई इधर हम ऐना रख देंगे इधर तो कैसा दिखाई देगा, ये जहाँ बना हुआ है ना ऐसे करके ऐसे ऐसे बनाते हैं, इधर हम दर्पण रख देंगे तो ऐना रख देंगे तो कैसा दिखाई देगा, एग्जैक्ट है ए सी ए सी ई लिखा है, उल्टा हो जाएगा, इधर से हो जाएगा। देखिए मतलब सिंपल प्रश्न है, आपको केवल दिखा रहा हूँ। आगे आने वाली वस्तु बताना है इसमें कौन सा होगा, ठीक है। चलिए ये भी है, चलिए असंगत को यहाँ पर छाटना है भाई, ठीक है। मिस्र के राजधानी हो गया, मतलब ये सब पूछ रहा है, ग्रीस का एथेंस, तो इराक का दिनार ये करेंसी हो गया, तो ये सब प्रश्न मतलब देख के ही मार दीजिएगा, ज़्यादा पढ़ने दिमाग लगाने की जरूरत तो है नहीं दोस्तों, ठीक है। असंगत किसमें चुनना है, जैसे देखिए असंगत क्या है, डी सी बी ए, ठीक है। इसमें इधर से देखिए ए बी सी डी, ठीक है, W X Y Z I J K L, यहाँ पर पी क्यू होगा ना, तो ऐसे ही ये अंतर है भाई। अब देखिए मारिए पढ़ना उतना, देखिए ये I S I S तो बनने वाले नहीं है, देश की रक्षा करने वाले, ये बात है भैया, देश की रक्षा करने वाले हैं, ठीक है। तो देश की रक्षा करना तो ज़्यादा आसान, मतलब आसान भी नहीं है, ये नहीं है कि जो कोई नहीं पढ़ता है तो उसका जॉब हो जाएगा, पढ़ने पर ही जॉब होगा। तब भाई उतना मतलब टॉप भी प्रश्न नहीं है, आसानी से आप चार पाँच घंटे मेहनत कीजिएगा तो आसानी से जॉब प्राप्त कर लीजिएगा, ठीक है। तो यही दोस्तों आपको पेपर कराना था, जीके मैंने करा दिया, रीजनिंग कुछ प्रश्न दिखा दिया, आसान प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आप लोग नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। हम दोस्तों ssc gd का सारा पेपर कराएंगे, प्रैक्टिस कराएंगे, हिंदी हो गया, रीजनिंग मैथ भी कराएंगे। आज से डेली क्लास आपको एक दो मिलेगा, ठीक है। तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, सुझाव देना तो दोस्तों कमेंट के माध्यम से सुझाव दे दीजिएगा, इन्हें गरिया दीजिएगा, ठीक है। कोई कोई लड़का होते हैं भाई, जैसे मैंने वो बताया कि मैंने मुझे कन्फ्यूजन है तीन नंबर पर होगा कि नहीं भारत का पीपीबी जीडीपी नॉमिनल टर्म्स पर, तो भाई नहीं मुझे याद है तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो आप कमेंट के माध्यम से मुझे बता दीजिएगा। कोई प्रश्न होता है सौ में सौ मुझे थोड़े याद रहेगा, तो ऐसे, ठीक है। चलिए अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, बहुत बहुत धन्यवाद।